Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग एलईडी की ब्राइटनेस को कंट्रोल करके देखेंगे अपने LDR या फिर आप कह सकते हैं Photoresistor के थ्रू। सो, अगर आप लोगों को नहीं पता हम लोगों का जो LDR है वो क्या होता है और वो एग्जैक्टली कैसे वर्क करता है, तो आप इससे जस्ट जो प्रीवियस वीडियो है उसको ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि उस वीडियो में मैंने LDR की वर्किंग को प्रैक्टिकली समझाने की कोशिश की है। सो, फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं हम लोगों का ये जो सिस्टम है वो एग्जैक्टली कैसे वर्क करने वाला है, ठीक है। तो देखिए हम लोग यहाँ पर एक LDR को यूज़ कर रहे हैं और इस LDR को बेसिकली मैंने एक 10 किलो ओम के रेजिस्टेंस के साथ सीरीज में कनेक्ट किया हुआ है और उसके थ्रू ही हम लोगों ने इसको ग्राउंड किया, ठीक है। अब हम लोगों का यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है और जो LDR है इसके बीच में जो कॉमन टर्मिनल है इसके थ्रू हम लोग यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज लेने वाले हैं और ये जो भी हम लोगों का यहाँ पर वोल्टेज आएगा इस वोल्टेज को हम हम लोग ADC चैनल वन पे दे देंगे। अब देखिए हम लोगों का जो यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज आता है ये बेसिकली वेरी करता है according to intensity of light falling on LDR, ठीक है। अगर आपके LDR में uh, बिल्कुल भी लाइट फॉल नहीं हो रही होगी तो हम लोगों को यहाँ पर ज़ीरो वोल्ट मिलता है और अगर आप लोगों का यहाँ पर मैक्सिमम LDR को लाइट मिलेगी तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर जो आउटपुट है वो फाइव वोल्ट मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग जो भी यहाँ पर वैल्यू आएगी उसका ADC कन्वर्जन करवाते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर 10 बिट रिजोल्यूशन का रिजल्ट मिलता है, ठीक है। अगर आप लोगों का यहाँ पर जीरो वोल्ट होगा तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर वैल्यू मिलती है जीरो, और अगर आप लोगों का यहाँ पर फाइव वोल्ट होगा आउटपुट में तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर वैल्यू मिलती है वन ज़ीरो टू थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं जैसे जैसे हम लोगों की यहाँ पर लाइट इंटेंसिटी बढ़ती है वैसे वैसे हम लोगों का यहाँ पर जो ADC रिजल्ट है उसकी भी वैल्यू बढ़ती रहती है। इनिशियली अगर आप लोगों का बिल्कुल भी यहाँ पर LDR पे लाइट फॉल नहीं हो रही होगी तो हम लोगों को यहाँ पर जो आउटपुट वोल्टेज है वो जीरो मिलेगा, उसके करस्पॉन्डिंग जो ADC रिजल्ट है वो भी जीरो मिलेगा। अब जैसे जैसे आप लोगों का यहाँ पर लाइट इंटेंसिटी बढ़ेगी वैसे वैसे हम लोगों के जो ADC का रिजल्ट है उसकी वैल्यू भी बढ़ती रहेगी। जब आपको यहाँ पर फाइव वोल्ट आउटपुट मिलेगा तो उसके करस्पॉन्डिंग वन ज़ीरो टू थ्री आपको वैल्यू मिलती है, ठीक है। तो ये हम लोगों का हो गया इनपुट एंड। अब सेकेंडली हम लोग समझते हैं यहाँ पर आउटपुट एंड में क्या होने वाला है। देखिए यहाँ पर हम लोग जो एलईडी है उसकी ब्राइटनेस को कंट्रोल करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम लोगों को बेसिकली ज़रूरत होगी PWM वेव फॉर्म की। तो ये जो वेव फॉर्म है इसको हम लोग फिलहाल Timer टू की हेल्प से जनरेट करेंगे। तो ये जो भी वेव फॉर्म जनरेट होगी Timer टू के करस्पॉन्डिंग वो ओ सी टू या फिर आप कह सकते हैं पी बी थ्री के थ्रू ही होती है, ठीक है। तो हम लोग जो एलईडी है उसको पी बी थ्री पे कनेक्ट करेंगे सो, LED की जो ब्राइटनेस है वो बेसिकली डिपेंड करती है हम लोगों की जो PWM waveform होती है उसकी ड्यूटी साइकिल के ऊपर। जब भी आप लोगों की यहाँ पर 100% ड्यूटी साइकिल होगी तो हम लोगों का यहाँ पर जो LED है वो एकदम ब्राइट होगी, और जब आप लोगों का यहाँ पर ड्यूटी साइकिल 0% होगा तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों की जो LED की ब्राइटनेस है वो बिल्कुल ज़ीरो होगी, या फिर आप कह सकते हैं जो LED है वो कंप्लीटली ऑफ सिचुएशन में होगी। और यहाँ पर आप लोगों को पता है हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो बेसिकली डिपेंड करता है हम लोगों के OCR2 register की वैल्यू के ऊपर, ठीक है। और जो हम लोगों का OCR2 है ये बेसिकली 8 बिट का रिजोल्यूशन इसका होता है, मतलब कि यहाँ पर आपकी जो मिनिमम वैल्यू है वो ज़ीरो होगी और जो मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पर हमारी हो सकती है वो 255 हो सकती है, ठीक है। सो, ये हम लोगों का है आउटपुट एंड। Now इसके बाद समझते हैं एग्जैक्टली हम लोग यहाँ पर वर्क जो है वो कैसे करवाने वाले हैं। देखिए हम लोग जो LED की ब्राइटनेस है उसको कंट्रोल करना चाहते हैं विद रिस्पेक्ट टू LDR, ठीक है। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, देखिए यहाँ पर ADC कन्वर्जन आप करवाएंगे और जो भी हम लोगों का यहाँ पर ADC कन्वर्जन के बाद रिजल्ट आता है उस रिजल्ट के थ्रू हम लोग जो OCR2 है इसकी वैल्यू को मैनिपुलेट करवाएंगे, ठीक है। जितना ज़्यादा आप लोगों का यहाँ पर लाइट की इंटेंसिटी फॉल होगी LDR के ऊपर, उतना ही ज़्यादा हम लोगों को यहाँ पर ADC का रिजल्ट मिलेगा और उसके करस्पॉन्डिंग उतनी ही ज़्यादा OCR2 में हम लोग अपनी वैल्यू देंगे, ठीक है। तो यही हम लोगों का यहाँ पर मेन कंसेप्ट है। यहाँ पर बेसिकली हम लोग ADC के थ्रू जो हम लोगों की PWM waveform generate होगी उसकी ड्यूटी साइकिल को कंट्रोल कर रहे हैं। और सेकेंडली आप लोगों को ध्यान देना है, हम लोग जो यहाँ पर Microcontroller है इसको एक्सटर्नल क्रिस्टल ऑसिलेटर से रन कर रहे हैं और जो हम लोगों का यहाँ पर क्रिस्टल है वो 12 मेगाहर्ट्ज पे ऑपरेट हो रहा है। तो एग्जैक्टली कैसे ये सिस्टम हम लोगों का वर्क करेगा इस चीज़ को समझने के लिए हम लोग अपने इस एनिमेशन को एक बार प्ले कर लेते हैं। सो, इनिशियली हम लोगों का जो LDR है उसमें कोई भी लाइट फॉल नहीं हो रही है, तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को जो यहाँ पर वोल्टेज मिल रही है वो भी काफ़ी लो है। अब लो वोल्टेज के करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो यहाँ पर ADC कन्वर्जन होकर रिजल्ट आएगा वो भी काफ़ी छोटा होगा और उसके करस्पॉन्डिंग हम लोग यहाँ पर जो OCR2 है उसकी वैल्यू को मैनिपुलेट करने वाले हैं, तो उसके करस्पॉन्डिंग जो ड्यूटी साइकिल मिलेगी वो भी हम लोगों को काफ़ी कम मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर जो लाइट है उसकी इंटेंसिटी बढ़ाएंगे वैसे वैसे आप देख सकते हैं हम लोगों का यहाँ पर जो वोल्टेज है वो भी बढ़ा है और जो ड्यूटी साइकिल है वो भी आपकी थोड़ी सी बढ़ गई, ठीक है। फिर से अगर आप इसको प्रेस करते हैं तो देखिए हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो और बढ़ेगा और जैसे जैसे आप लोग यहाँ पर लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाएंगे वैसे वैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो भी बढ़ रहा है, ठीक है। अब ड्यूटी साइकिल बढ़ेगी तो उसके करस्पॉन्डिंग जो हम लोगों का LED है उसकी ब्राइटनेस भी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। अब इसको आप यहाँ से चाहें तो फिर से डिक्रीज करके देख सकते हैं। इसको डिक्रीज जैसे जैसे आप करेंगे वैसे वैसे हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो भी डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये हम लोगों का सिस्टम है। अब इसके बाद इसकी प्रोग्रामिंग को हम लोगों को देखना होगा। सो, ये हम लोगों का प्रोग्राम है अपनी एलईडी की ब्राइटनेस को कंट्रोल करने के लिए। मैं फिलहाल इस प्रोग्राम को आपको यहाँ पर नहीं समझाने वाला हूँ, क्योंकि इसे प्रीवियसली मैंने आप लोगों को एक टास्क करवाया था जिसमें हम लोग जो अपनी डीसी मोटर है उसकी स्पीड को कंट्रोल कर रहे थे बाय यूजिंग पोटेंशियोमीटर। तो ये एग्जैक्टली वही प्रोग्राम है, यहाँ पर एक भी सिंगल लाइन ऑफ कोड हम लोगों का चेंज नहीं हुआ है, ठीक है, बिल्कुल वही कोड है। तो अगर आप लोगों को आ, नहीं समझ आता है कोड तो आप जो प्रीवियस वीडियो है उसको ज़रूर से देख लीजिएगा, वहाँ पर आपको इसका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल वही कोड हम लोगों का ये है। तो इसको हम लोग यहाँ से बिल्ड कर लेते हैं और इसके बाद हम लोग इसको हार्डवेयर में इंप्लीमेंट करके देख लेंगे। सो हार्डवेयर कनेक्शन हम लोग यहाँ पर कर चुके हैं। इनिशियली मैंने LDR को कम्प्लीटली यहाँ पर कवर करके रखा हुआ है, तो यहाँ पर आप लोगों का कोई भी लाइट अगर LDR के ऊपर फॉल नहीं होगी तो उस कंडीशन में हम लोगों का जो यहाँ पर ड्यूटी साइकिल है वो जीरो परसेंट रहेगी, तो आपको यहाँ पर जो एलईडी है वो भी ऑफ कंडीशन में नजर आएगी। अब जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर LDR को अनकवर करेंगे वैसे वैसे आप देखिए हम लोगों का जो यहाँ पर ड्यूटी साइकिल है वो चेंज होगी और उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो एलईडी है उसकी ब्राइटनेस भी आपको चेंज होती हुई नजर आएगी। ठीक है, इसको मैं हल्का सा रिमूव करता हूँ तो देखिए हम लोगों का जो एलईडी है वो ऑन होना स्टार्ट हो चुकी है। और अगर मैं इसको कम्प्लीटली यहाँ से रिमूव कर दूँ तो आप देख पाएंगे हम लोगों का जो एलईडी है वो एकदम ऑन कंडीशन में है और इसकी ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हो चुकी है। अब इसके बाद अगर हम लोग इसको हैंड से कवर करते हैं तो देखिए जैसे जैसे आप इसको कवर करेंगे फिर से आपका जो यहाँ पर इंटेंसिटी है लाइट की वो कम हो जाएगी, तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो एलईडी है उसकी ब्राइटनेस भी कम हो जाएगी। और फिर से मैं अगर इसको रिमूव करूं तो यहाँ पर आपको जो ब्राइटनेस है वो चेंज होती हुई नजर आ जाएगी। सो, अभी हम लोगों ने देखा जैसे जैसे LDR के ऊपर फॉल होने वाली लाइट की इंटेंसिटी बढ़ती है वैसे वैसे हम लोगों का जो यहाँ पर एलईडी है इसकी ब्राइटनेस भी बढ़ रही है। और जैसे जैसे हम लोगों का यहाँ पर LDR के ऊपर फॉल होने वाली लाइट की इंटेंसिटी घटती है वैसे वैसे हम लोगों का जो यहाँ पर एलईडी है इसकी ब्राइटनेस जो है वो घट रही है। Now suppose अगर हम इस लॉजिक को यूज करें अपनी स्ट्रीट लाइट्स के साथ तो वहां पर क्या होगा, देखिए वहां पर ये जो लॉजिक है ना वो बिल्कुल एकदम उल्टा हो जाएगा, ठीक है। जैसे जैसे आप लोगों की डे लाइट बढ़ेगी वैसे वैसे हम लोगों का स्ट्रीट लाइट की जो इंटेंसिटी है वो भी बढ़ेगी, और जैसे अंधेरा हो जाएगा वैसे आपका स्ट्रीट लाइट जो है वो ऑफ हो जाएंगी। तो ये तो कोई लॉजिक होगा नहीं, है ना, ये तो बिल्कुल आ, मतलब एफिशिएंटलेस हम लोगों का सिस्टम हो जाएगा। तो हम लोगों को यहाँ पर क्या है अपने लॉजिक को उल्टा करना पड़ेगा, मतलब कि जैसे जैसे आप लोगों के LDR पे जो लाइट फॉल होती है उसकी इंटेंसिटी बढ़े, वैसे वैसे हम लोगों को यहाँ पर जो एलईडी है उसकी इंटेंसिटी को या फिर उसकी ब्राइटनेस को कम करना है। और जब आप लोगों के यहाँ पर एलडीआर पे फॉल होने वाली जो लाइट है उसकी इंटेंसिटी घटती है तो हम लोगों को यहाँ पर जो एलईडी है उसकी ब्राइटनेस को बढ़ाना है। तो इस चीज़ के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, तो देखिए हम लोगों को यहाँ पर प्रोग्राम में थोड़ा सा चेंजेस करने होंगे। थोड़ा सा क्या हम लोगों को बेसिकली यहाँ पर सिंपली जो हम लोगों का नॉन इन्वर्टेड मोड आउटपुट था उसको इन्वर्टेड मोड में लेना होगा, ठीक है। अभी फिलहाल हम लोग जो यहाँ पर वेवफॉर्म जनरेट कर रहे थे वो नॉन इन्वर्टेड मोड में जनरेट कर रहे थे, तो आप लोगों को यहाँ पर नॉन इन्वर्टेड में ना करके इसको इन्वर्टेड मोड में जनरेट करना होगा। तो सिंपली हम लोग यहाँ पर देखिए क्या करते हैं, जो हम लोगों का आउटपुट मोड है इसको इन्वर्टेड कर देते हैं। तो इतना करते ही हम लोगों का यहाँ पर जो इन्वर्टेड मोड है वो सेलेक्ट हो जाएगा। सो, इस चीज़ को हम लोग यहाँ से बिल्ड कर लेते हैं और यहाँ से हम इंप्लीमेंट करके देख लेंगे, ठीक है। तो देखिए हम लोगों का जब यहाँ पर इंटेंसिटी बिल्कुल भी नहीं होगी या फिर आप कह सकते हैं कोई भी लाइट जब हम लोगों के एलडीआर पे फॉल नहीं हो रही होगी तो उसके करस्पॉन्डिंग जो वोल्टेज है वो हम लोगों को बहुत थोड़ी सी मिलेगी, बट उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो यहाँ पर आउटपुट आएगा वो देखिए एकदम मैक्सिमम आ रहा है, मतलब कि जो ड्यूटी साइकिल है आपकी ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट के आसपास आ रही है। तो आपको यहाँ पर जो एलईडी है वो एकदम ब्राइटनेस उसमें मिलेगी। अब इसके बाद देखिए जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाएंगे वैसे वैसे आप देखिएगा हम लोगों का यहाँ पर जो ड्यूटी साइकिल है वो घटती हुई आपको नजर आएगी, ठीक है। इसको हम बढ़ाते हैं तो ये देखिए जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर लाइट इंटेंसिटी बढ़ाएंगे वैसे वैसे हम लोगों का जो यहाँ पर ड्यूटी साइकिल है वो डिक्रीज होगी। और जब आप लोगों का यहाँ पर मैक्सिमम इंटेंसिटी होगी लाइट की तो उसके करस्पॉन्डिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो ऑलमोस्ट ज़ीरो परसेंट के आसपास होगा, ठीक है। तो ये हम लोगों का है जस्ट अपोजिट लॉजिक इससे पहले वाले से, ठीक है। अब इस चीज को हम लोग हार्डवेयर में इंप्लीमेंट करके देख लेंगे।
तो इनिशियली हम लोगों ने जो एलडीआर है उसको यहाँ पर कंप्लीटली कवर करके रखा हुआ है, ठीक है। तो आपका यहाँ पर जो एलडीआर है उस पर कोई भी लाइट फॉल नहीं हो रही होगी, ठीक है। और इसके करस्पॉन्डिंग जो आपका यहाँ पर ADC रिजल्ट है वो भी जीरो हमको मिल रहा होगा। बट यहाँ पर हम लोगों का जो PWM वेवफॉर्म हम जनरेट कर रहे हैं वो इन्वर्टेड मोड में जनरेट कर रहे हैं, तो इस वजह से आप लोगों को यहाँ पर क्या है ड्यूटी साइकिल हंड्रेड परसेंट मिल रही होगी, जिसकी वजह से आप लोगों का यहाँ पर जो एलईडी है वो एकदम ब्राइट आपको दिख रही है। अब जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर एलडीआर को अनकवर करेंगे वैसे वैसे आप देखिए हमारा जो ड्यूटी साइकिल है वो डिक्रीज होने लगेगी और उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो एलईडी है उसकी ब्राइटनेस भी आपको डल होती हुई नजर आएगी, ठीक है। तो मैं इसको रिमूव करता हूं।
तो देखिए जैसे जैसे हम इसको रिमूव करेंगे वैसे वैसे हम लोगों का जो एलईडी है वो डिम हो चुकी होगी। अब अगेन हम इसमें थोड़ा सा और लाइट डालते हैं तो आप देखिए मैं यहाँ पर मोबाइल को यूज कर रहा हूँ, तो जैसे जैसे आप यहाँ पर और ज्यादा इंटेंसिटी इसको देंगे वैसे वैसे हम लोगों का जो एलईडी है वो और ज्यादा डिम होती हुई आपको नजर आ जाएगी। अब इसको मैं अगर रिमूव करूँ तो देखिए थोड़ा सा और ये आपकी ब्राइटनेस बढ़ गई, और अगर कंप्लीटली फिर से हम इसको कवर करते हैं तो आप देखिए हम लोगों का जो ब्राइटनेस है वो एकदम ज्यादा आपको नजर आएगी। सो आई होप आप लोगों को इतनी चीजें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग जरूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।